बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, how you all? I hope you will be fine. Friends, आज हम पढ़ेंगे लेक्चर नंबर थ्री मेरे नोट्स में से, जो कि मैंने पास्ट पेपर से बनाए हुए हैं, मोस्टली पास्ट पेपर से कलेक्ट किए थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और वो डिटेल से समझाऊंगी आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, individuals living in society. Individuals यानी कि अफराद सोसाइटी में, माशरे में रहते हैं, ये कौन सा नज़रिया है? एग्जिस्टेंशियलिज्म वालों का। फ़िलासफ़ी की बहुत सारी शाखें हैं, बहुत सारी अकसाम हैं, जिनमें रियलिज़्म है, एग्जिस्टेंशियलिज्म है, और भी बहुत सारी हैं। ये वन बाय वन डिस्कस करूँगी आपके साथ। एग्जिस्ट यानी वजूद होना, वजूद रखना, वजूदियत होना। माशरे में इंसान रहते हैं, किसी भी चीज़ का वजूद होना, वजूदियत की बिना पे किसी चीज़ को तस्लीम करना क्या कहलाता है? एग्जिस्टेंशियलिज्म। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन, डिस्क्रिमिनेशन वैल्यू, फ़र्क की value of more than zero point four. कल मैंने आपको पढ़ाया था कि टेस्ट के जो एट क्वालिटीज़ पढ़ाई थी, रिलायबल हो, उसमें कितना परसेंट मुश्किल होना चाहिए, कितना परसेंट आसान होना चाहिए। कल के लेक्चर में मैंने लेक्चर नंबर थ्री में या शायद टू में, लेक्चर नंबर टू में मैंने मेरे ख्याल में मैंने डिटेल से बताया था आप लोगों को कि टेस्ट कुछ ना कुछ मुश्किल और कुछ ना कुछ इजी होना चाहिए ताकि हर किस्म के बच्चे कर सकें। और मैंने आपको उसकी एवरेज भी बताई थी कि सेवेंटी में से अगर थर्टी परसेंट मार्क्स हर बच्चा ले सकता है, it means के टेस्ट कुछ ना कुछ इजी भी है, उसमें कुछ इजी सवालात ऐड किए गए हैं। और अगर डिस्क्रिमिनेशन पावर होती है कि फ़र्क की पावर, अगर मोस्टली कैंडिडेट्स ने सेवेंटी परसेंट मार्क्स लिए हैं और मोस्टली कैंडिडेट्स ने थर्टी परसेंट मार्क्स लिए हैं, देन सेवन को मल्टीप्लाई सॉरी सब्ट्रैक्ट करेंगे, नफ़ी करेंगे थ्री के साथ, फोर के साथ आंसर आएगा हमारे पास थ्री अगर फोर्टी परसेंट लिए हैं तो। और अगर थर्टी परसेंट कुछ कैंडिडेट्स ने लिए हैं, मोस्टली कैंडिडेट्स ने, और मोस्टली कैंडिडेट्स ने लिए हुए हैं सेवेंटी परसेंट, देन हम क्या करेंगे कि उसे सेवन से सेवन से सब्ट्रैक्ट कर देंगे थ्री को, तो उसकी डिस्क्रिमिनेशन पावर आ जाएगी फोर यानी कि चार। तो अगर डिस्क्रिमिनेशन पावर यानी कि फ़र्क की जो औसत हो वो तीन से ऊपर चाहे जितनी भी हो, ज़ीरो पॉइंट थ्री से ऊपर चाहे जितनी भी हो, इट मीन्स के टेस्ट आइटम इज़ एक्सेप्टेबल।
थ्री और फोर और फाइव के दरमियान हो तो टेस्ट आइटम एक्सेप्ट किया जा सकता है, यानी कि टेस्ट कुछ मुश्किल भी है कुछ आसान भी है। एक दरमियाने लेवल का टेस्ट बनाया गया है स्टूडेंट्स की, हर स्टूडेंट्स के माइंड लेवल के मुताबिक किसी ने सेवेंटी परसेंट लिए, किसी ने फिफ्टी परसेंट, किसी ने थर्टी परसेंट। और अगर सारे बच्चे ही मोस्टली कैंडिडेट्स ही सेवेंटी परसेंट ले लें, इट मीन्स के टेस्ट कोई मेयारी नहीं है, बहुत ज़्यादा इजी था, नालायक ज़हीन फ़तीन सभी ने अच्छे मार्क्स ले लिए। अच्छा जी, नेक्स्ट है हमारे पास question, test involving the construction of certain pattern is called. ऐसा टेस्ट जिसका कोई एक मखसूस पैटर्न हो, मखसूस तरीक़ाकार हो, जैसे M C Qs type test हो गया, या मैंने और भी बहुत सारी टाइप्स बताई थी, सब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव है, किस टाइप का है, उसका कोई ख़ास पैटर्न हो तो वो किस चीज़ के लिए लिया जाता है, परफॉर्मेंस टेस्ट के लिए। वरना ओरल टेस्ट वगैरह, इंटरव्यू वगैरह ये भी होते हैं और बेतुके से टेस्ट किसी भी तरह के वक्ती ले लिए जाते हैं, लेकिन स्पेशली जो पैटर्न के मुताबिक बनाया जाता है वो परफॉर्मेंस को ऑब्ज़र्व करने के लिए बनाया जाता है, इसलिए उसे कहा जाता है परफॉर्मेंस टेस्ट। नेक्स्ट है हमारे पास question number twenty four, in M C Qs the stem of the items should be meaningful. Stem क्या होता है? जो सवाल होता है एम सी क्यूज़ का, बाकी उसके आंसर्स होते हैं, फोर ऑप्शंस होते हैं, उनमें एक आंसर करेक्ट होता है, बाकी ऑप्शंस डिस्ट्रैक्टर्स कहलाते हैं। ये भी लास्ट लेक्चर में डिटेल से डिस्कस कर चुकी हूँ। जो क्वेश्चन होता है, क्वेश्चन या प्रॉब्लम कहा जाता है, कोई भी प्रॉब्लम के आंसर बताने हैं या कोई भी क्वेश्चन के आंसर बताने हैं तो वो क्या होना चाहिए, उसे कहते हैं स्टेम। स्टेम को क्या होना चाहिए, मीनिंगफुल होना चाहिए, बेतुका सा सवाल ना हो कि समझ ही ना आए। नेक्स्ट है question number twenty five, which appropriate verb will use to make an adjective behavioural to construct. अच्छा, ये पास्ट पेपर जो मैंने कलेक्ट किए हैं इसमें कुछ जनरल नॉलेज के सवाल भी मिक्स हो जाएं तो आप उन्हें भी याद कर लीजिएगा, क्योंकि वो भी जनरल नॉलेज भी तो है फोर्टी परसेंट Special Education की सीट्स में, और F P S C lecturer Urdu वालों के लिए लेक्चर की कोई भी सीट हो, उर्दू हो या कोई भी हो, उनके लिए जनरल नॉलेज ज़रूरी नहीं है। नेक्स्ट है question number twenty six, objectives representing the purpose of instruction of a teacher are called. Teachers की वो इंस्ट्रक्शंस, वो हिदायत जो किसी भी तालीमी मकसद को वाज़ेह कर रही हों या किसी भी तालीमी मकसद के तहत हों, वो क्या कहलाती हैं, instructional. Question number twenty seven, running description of active behaviour of a student as observed by the teacher is. Teacher का, तालिब इल्म का जो फ़आल रवैया होता है उसको जब एक टीचर ऑब्ज़र्व करता है तो उसे क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को कहते हैं एनेक्डोटल रिकॉर्ड और उर्दू में अफसानवी रिकॉर्ड कहा जाता है इसे।
जब एक स्टूडेंट के फ़आल रवैये को एक टीचर ऑब्ज़र्व करता है। नेक्स्ट है फ़िलासफ़ी ऑफ शाह वलीउल्लाह। शाह वलीउल्लाह से रिलेटेड फ़िलासफ़ी कौन सी थी? रियलिज़्म, यानी कि हकीकत पे हर चीज़ का दारोमदार है, हकीकत पे हर चीज़ का, इल्म का, सिर्फ आइडियाज़ पे नहीं, हकीकत पे है हर चीज़ का दारोमदार, चाहे वो इल्म हो चाहे कोई तजर्बात हो, हकीकत से रिलेटेड होना होने चाहिए। ये शाह वलीउल्लाह से रिलेटेड फ़िलासफ़ी है। ये तमाम इम्पॉर्टेंट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, मुझे दुआ दे दीजिएगा इसके बदले में। नेक्स्ट है question number 28, very popular test, बहुत ज़्यादा मशहूर test with classroom teaching is MCQs। Why? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आसान होता है चेक करने में और मार्किंग में किसी भी किस्म की कोताही नहीं हो सकती, किसी भी किस्म की नाइंसाफ़ी नहीं हो सकती। एमसीक्यूज़ में 1 2 3 4 पॉइंट्स ही देने होते हैं, जबकि ऐसे टाइप जो आंसर होते हैं उसमें अपनी टीचर के मजाज के मुताबिक, उसकी सोच के मुताबिक हैंड राइटिंग के भी मार्क्स कट जाते हैं, बाज़ औक़ात ख़यालात के मुताबिक भी, क्योंकि स्टूडेंट किसी तरह के ख़यालात बयान कर रहा है, किसी तरह का अंदाज़ बयान कर रहा है और अंदाज़ समझना चाहता है कोई, तो वो थोड़ा सा डिफरेंस होता है इस वजह से। नेक्स्ट है हमारे पास question number 29, frequently used tools for tools of summative assessment is. Summative assessment क्या होता है? आखिरी नताइज के, आखिरी नताइज के लिए जो टेस्ट लिया जाता है, जायज़ा लिया जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है स्टूडेंट्स को। फ्रीक्वेंटली अक्सर औकात सम्मेटिव असेसमेंट के लिए आखिरी नताइज का कलेक्ट करने के लिए या उन्हें ऑब्जर्व करके रिकॉर्ड देने के लिए जो टूल इस्तेमाल किया जाता है वो टेस्ट है, क्योंकि आखिरी नताइज के लिए सर्टिफिकेट वगैरह देने के लिए पैटर्न जो होता है वो एक पेपर की तर्ज पे होता है। टेस्ट जो लिया जाता है वो पेपर की शक्ल में लिया जाता है, सो इसे क्या कहते हैं? टेस्ट। नेक्स्ट है हमारे पास question number 30, the most commonly used guessing formula. अच्छा, ये फार्मूला है तो इसे आप इग्नोर कर दीजिए, इसे मैं डिटेल से एक लेक्चर में फार्मूलाज वगैरह को समझा दूंगी। रट्टा बिल्कुल नहीं लगाना, मैं रट्टा रट्टे से ना पढ़ती हूँ ना पढ़ाती हूँ। The most commonly used guessing formula to predict and control is S is equal to R subtract W over N subtract 1। ये मैं डिटेल से समझाऊंगी आगे, एक स्पेशल इस पे लेक्चर बनाऊंगी। नेक्स्ट है question number 31, the summative evaluation is certifying judgement. Summative assessment आखिरी टेस्ट होता है किसी भी ड्यूरेशन का, किसी भी क्लास का जो आखिरी टेस्ट होता है वो सर्टिफाइंग जजमेंट के लिए होता है, उसके बाद ही सर्टिफाई किया जाता है, किसी भी कैंडिडेट को सर्टिफिकेट दिया जाता है। एंड का जो टेस्ट होता है उसे कहते हैं सम्मेटिव एजुकेशन एवोल्यूशन या सम्मेटिव असेसमेंट। नेक्स्ट है हमारे पास question number 32, Difference between maximum and minimum values is range. क्या होता है रेंज? आप लोगों को दुश्वारी हो रही होगी, इस पे एक डिटेल से लेक्चर बनाऊंगी, आप लोग इसको सवाल को छोड़ दें, डिटेल से समझा दूंगी, देन आपको रट्टा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर, क्योंकि अगर एक दो लाइनों में समझाना आसान होता तो मैं ये रेंज को समझा देती, इसके एक्सपेरिमेंट से, इसकी एग्जांपल से समझाऊंगी मैं आप लोगों को। नेक्स्ट है question number 33, the number of score lying in a class is, किसी भी क्लास में लिए जाने वाले स्कोर क्या कहलाते हैं? फ्रीक्वेंसीज यानी तअद्दुद कहलाते हैं। नेक्स्ट है question number 34, a multiple choice question is composed of multi, uh, composed of question referred as stem. अच्छा, मल्टीपल टाइप क्वेश्चन जो होता है, एमसीक्यूज जो होता है, उसका जो सवाल होता है उसे क्या कहा जाता है? स्टेम कहा जाता है। नेक्स्ट है question number 35, in a norm reference test, कल के लेक्चर में या शायद परसों के लेक्चर में मैंने बताया था एनआरटी और सीआरटी दो, अ, टेस्ट की टाइप हैं जो अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट ग्लेसर ने, रॉबर्ट ग्लेसर ने इंट्रोड्यूस करवाई थी, एनआरटी और सीआरटी। एनआरटी जिसमें इंडिविजुअल्स के दरमियान टेस्ट लिया जाता है, दो स्टूडेंट्स की सलाहियतों को ऑब्जर्व किया जाता है कि इन दोनों में बेटर कौन सा है, उसे कहते हैं NRT norm reference test. In a norm reference test which item is best? Item difficulty is near four, near 50। Item यानी टेस्ट जो है उसमें 50% मुश्किल सवालात होने चाहिए, इससे अंदाज और 50% आसान होने चाहिए। इससे अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन बच्चा ज़्यादा ज़हीन है। जो नॉर्मल होगा बच्चा ज़्यादा ज़हीन नहीं होगा, वो आसान 50% वाले कर लेगा, बाकियों में उसे सिर्फ 10, 12, 15 आएंगे। लेकिन जो ज़्यादा ज़हीन होगा वो मोस्टली टफ सवालात को भी अटेम्प्ट कर लेगा। नेक्स्ट है which question has increasing objectivity of marking. कौन सा क्वेश्चन, कौन से सवालात ऐसे हैं जिन्हें मार्किंग करना आसान हो गया है, एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चंस। नेक्स्ट है the most widely used format on standard standardized test in USA is multiple, multiple choice test, यानी कि एमसीक्यूज। यूएसए में मोस्टली यही टाइप यूज़ होती है टेस्ट की, MCQs type test. Which question is difficult, कौन सा सवाल मुश्किल है टू मार्क विद रिलायबिलिटी, कौन से सवाल को चेक करना मुश्किल होता है। अनस्ट्रक्टेड ऐसे जो जिसकी कोई हद मुकर्रर ना हो, ऐसा ऐसे मैंने लास्ट लेक्चर में, परसों वाले लेक्चर में आप लोगों को डिटेल से, कल या परसों वाले शायद लेक्चर में, आप लोग मेरे सारे लेक्चर्स डिटेल से सुनें ताकि आपकी अच्छी तैयारी हो जाए। मैंने बताया था अनस्ट्रक्टेड ऐसे कौन से होते हैं, टेस्ट टाइप्स और टेस्ट आइटम्स को डिटेल से डिस्कस किया था मैंने। नेक्स्ट है हमारे पास test mean for बल्कि एक सवाल मिस हो रहा है यहाँ। Projective techniques are used to measure personality. जब कोई प्रोजेक्ट दिया जाता है बड़ी क्लासेस में कैंडिडेट्स को, देन क्या किया जाता है, उस प्रोजेक्ट के नताइज इंसान की पर्सनैलिटी को शो करते हैं। हर बंदा अपनी पर्सनैलिटी के मुताबिक अपनी असाइनमेंट को करता है। नेक्स्ट है हमारे पास test meant for prediction on a certain criteria are called. ऐसा टेस्ट जिसमें कोई सर्टेन क्राइटेरिया यूज़ किया जाता है, स्ट्रेन, सर्टेन क्राइटेरिया मखसूस करने के बाद उस बच्चे की के नताइज की जब पेशीन गोई की जाए, देन वो टेस्ट क्या कहलाता है, एप्टीट्यूड टेस्ट। जॉब लेवल पे ये टेस्ट लिया जाता है। नेक्स्ट है Kuder Richardson method is used to estimate reliability. Test में रिलायबिलिटी कितना है, व्हाट इज़ रिलायबिलिटी, ये मैंने लास्ट लेक्चर में डिटेल से समझाया हुआ है। और इसे किसने इंट्रोड्यूस करवाया था, कुदर रिचर्डसन ने। नेक्स्ट है हमारे पास वैल्यू दैट डिवाइड्स, वो वैल्यू जो तकसीम करती है the data into two equal parts is median. जब कोई वैल्यू डाटा को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दे, दो इक्वल पार्ट्स में, वो मीडियम होती है, जबकि दो पार्ट्स के दरमियान फ़र्क करने वाली रेंज होती है। इनको विद एग्जांपल्स मैं आप लोगों को समझाऊंगी एक कंप्लीट लेक्चर में। नेक्स्ट है हमारे पास question number 43, the test measures what we intend to measure. ऐसा टेस्ट जिसमें जो इस तरह का हो कि वो हम किस चीज़ को मेजर कर रहे हैं, मकासिद को मद्देनज़र रख के लिया जाए, तालीमी मकासिद को मद्देनज़र रख के लिया जाए, उस टेस्ट को this quality of test is called validity, यानी ये टेस्ट वैलिड है। कल वाले लेक्चर में डिटेल से समझा चुकी हूँ। नेक्स्ट है हमारे पास एक चीज़ होती है सैंपल, नमूना। मिसाल के तौर पे अगर आपको रिसर्च प्रोजेक्ट कोई बीएड में, अक्सर बीएड अगर आप कर चुके हैं तो आपको पता होगा रिसर्च के लिए आपको सैम्पलिंग करनी होती थी, यानी कि मिसाल के तौर पे आपने रिसर्च करनी है विलेज के स्कूलों पे, अपने एरिया के विलेज के स्कूलों पे या प्राइवेट स्कूल्स पे या सिस्टम स्कूल्स पे, देन आप चूज़ करते थे, सैम्पलिंग करते थे कि मैंने नौ स्कूल चूज़ किए, मैंने आठ किए, एक नमूने के तौर पे कुछ बंदों को ले लेना, या मैंने फ़लाँ स्कूल फ़लाँ स्कूलों के क्लास फाइव के स्टूडेंट्स को ऑब्ज़र्व किया, ये कोई चीज़ नमूने के तौर पर ले लेना कहलाता है सैंपल। और यहाँ यही कुछ पूछा गया, the length of a test, किसी भी टेस्ट की लंबाई या उसकी कैंडिडेट्स की तादाद इज़ एन इम्पॉर्टेंट फैक्टर, बहुत अहम फैक्टर है इन ऑब्टेनिंग आ रेप रेपरेन, क्या लिखा हुआ है, रेप्री रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव मीन नमूने के तौर पे लेना। नेक्स्ट है हमारे पास question, the appearance of normal curve resemble with bell. Normal curve जो होता है बेल की तरह, बेल भी नॉर्मल कर्व की तरह मुड़ी हुई होती है, टेढ़ी सी होती है। नेक्स्ट है हमारे पास the alternate name of the table of specification is test blueprint. What is table of specification? आप बुक को मद्देनज़र रखते हैं कि हमारी बुक में मिसाल के तौर पे फाइव यूनिट्स हैं एक बुक में और आपने पेपर बनाना है फिफ्टी मार्क्स का, देन आप उसे डिवाइड कर दें कि मैं एट मार्क्स पहले यूनिट से एट मार्क्स के सवाल उठाऊंगा, दूसरे यूनिट से मैं ट्वेल्व मार्क्स के सवाल उठाऊंगा, तीसरे से मैं फाइव के और चौथे से फिफ्टीन के, टोटल फिफ्टी मार्क्स का पेपर बनाना है। तो फाइव यूनिट्स को इस तरह डिवाइड करके एक टेबल टेबल बना लेते हैं, उसमें आप लिख लेते हैं। और कुछ मज़ीद अगर उसमें वसअत दी जाए तो उस टेबल में ये लिख दिया जाता है कि मैं यूनिट नंबर वन से आठ नंबर के सवाल बनाऊंगा तो वो आठ नंबर के सवाल किस टाइप के होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे या सब्जेक्टिव टाइप होंगे, या किस यूनिट से सब्जेक्टिव टाइप ज़्यादा उठाने हैं और किस से ऑब्जेक्टिव टाइप ज़्यादा उठाने हैं। मुझे बड़ा गुस्सा आता है जब हमारे हमसायों के बच्चे ट्यूशन से आके, स्कूल से आके शोर शराबा मचा देते हैं, मेरे लेक्चर में खलल डालते हैं। वो पता नहीं कहाँ थी मैं, हमसायों के बच्चों की चीखो पुकार की वजह से मैंने स्किप कर दिया था लेक्चर रिकॉर्ड करना। अच्छा जी, नेक्स्ट है हमारे पास, मैं बता रही थी आप लोगों को कि टेबल ऑफ स्पेसिफिकेशन क्या होता है। उसमें सवालात को चूज़ किया जाता है कि फ़लाँ यूनिट से मैं इतने सवाल लूँगी और उस टेबल में लिख दिया जाता है फ़लाँ यूनिट से इतने सवाल लूँगी, फ़लाँ यूनिट से इतने मार्क्स का टेस्ट बनाऊँगी, फ़लाँ यूनिट से इतने मार्क्स का बनाऊँगी। ये चीज़ मद्देनज़र रखी जाती है टेबल ऑफ स्पेसिफिकेशन में। और टेस्ट जिस मकसद के लिए लिया जा रहा है उन मकासद को मद्देनज़र रखते हुए सवालात और यूनिट्स को मतलब कवर किया जाता है कि ये यूनिट ज़्यादा इम्पोर्टेंट है तो इससे ज़्यादा सवालात लूँगा या लूँगी। नेक्स्ट है हमारे पास question number forty seven, table of specification helps in test development. Table of specification test बनाने के लिए मददगार साबित होता है। नेक्स्ट है सप्ली टाइप टेस्ट, यानी कि खाली जगह जिसमें पुर किए जाते हों या जुमले मुकम्मल किए जाते हों। The supply type test item is completion items. Test item detail से मैं आप लोगों को लास्ट लेक्चर में पढ़ा चुकी हूँ, अगर वो लेक्चर सुन लिया है तो आपको यहाँ दुश्वारी नहीं होगी। नेक्स्ट है question forty nine, alternative response item is true false, जिसमें अल्टरनेटिव होते हैं, मैच किए जाते हैं सही से, मतलब एक सवाल से दूसरे को, जैसे कॉलम सॉरी ट्रू फॉल्स होते हैं जिसमें सही गलत का तयन किया जाता है। अजान हो रही है, बाकी लेक्चर्स, बाकी जो सवालात रह गए हैं वो कल के लेक्चर में इंशाल्लाह पढ़ा दूंगी। दुआ में याद रख दुआ में याद रखिएगा। Thank you so much, take care, अल्लाह हाफिज़।